Hello everyone, welcome to DexterChem. आज हम लोग बात कर रहे हैं JEE Advanced Paper 2 के डिस्कशन के बारे में जो 2024 में हुआ है। तो स्ट्रेट अवे क्वेश्चन नंबर 1 से शुरू करते हैं हम लोग, और हमें नोट्स और बाकी सारी डिटेल्स हमें कहाँ पे मिल जाती हैं, DexterChem dot in पे मिल जाती हैं। और यार चैनल को <laughs> सब्सक्राइबर छोड़ छोड़ के जा रहे हैं तो तुम्हें धर्म बनता है अब इसे फिर से इंक्रीज़ करना। तो उन्होंने प्रॉमिस किया था कि अपने जूनियर्स को बताओगे तो वही बता ही देना यार, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर 1 क्या कर रहा है, according to Bohr's model the highest kinetic energy is associated with the electron is in. तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी जो होती है वो होती है 13.6 Z square by N square electron volt में। तो अगर हमें first orbit of hydrogen atom है तो first orbit of hydrogen atom A option को लिख लें तो एन की वैल्यू 1 है और एच की जेड की वैल्यू एच के लिए कितनी हो जाएगी 1, तो जेड की वैल्यू 1 है तो इसके लिए काइनेटिक एनर्जी जो आ जाएगी वो किस कितनी आ जाएगी, 13.6 ईवी आ जाएगी। ठीक, बी ऑप्शन के लिए क्या कह रहा है, first orbit of helium plus helium 2 plus के लिए क्या, हीलियम प्लस के लिए जेड की वैल्यू 2 हो गई तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ गई 13.6 इंटू 4 यानी कि ईवी लिख देते हैं इतनी। ठीक, कंपेयर ही करना हमें एग्जैक्ट वैल्यू तो निकालनी नहीं, तो क्यों खामोखा में दिमाग खराब करें अपना। तो एन की वैल्यू 2 हो गई और जेड की वैल्यू 2 हो गई तो काइनेटिक एनर्जी हीलियम 2 प्लस के लिए कितनी आ गई 13.6 Z square by N square, तो दोनों 4 बाई 4 हो गए तो ये आ गई 13.6। डी क्या कर रहा है, second orbit of lithium 2 plus, तो एन की वैल्यू हो गई 2 और जेड की वैल्यू हो गई 3, तो काइनेटिक एनर्जी जो आ गई वो आ गई 13.6 जेड स्क्वायर हो गया 9 अपॉन 4, तो ये हो गया 13.6 इंटू 2.25। तो सबसे ज़्यादा किसके लिए आई, सबसे ज़्यादा आई बी ऑप्शन के लिए। तो आंसर हमारा क्या मार्क कर देंगे हम, आंसर अपना बी मार्क कर देंगे। फॉर्मूला हमें बिल्कुल एकदम पक्के से याद होना चाहिए तभी ये सवाल लगाया जा सकता है, अदरवाइज दिक्कत आएगी। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है in a metal deficient oxide sample M X Y two O four. अब देखो इस सवाल को इस तरह से फ्रेम किया गया है कि तुम्हें देखने में लगे कि सॉलिड स्टेट का सवाल है, लेकिन है स्टोइशियोमेट्री का। ठीक, मेटल डेफिशिएंट कह दिया तो हम लोग डिफेक्ट्स के बारे में दिमाग में चलने लगता है, लेकिन जो चलने आने की जरूरत है नहीं। कह रहा है M X Y two O four, M और वाई मेटल्स हैं, M present in both plus two and plus three oxidation state and Y is present in plus three oxidation state. अगर वाई प्लस थ्री में है तो M X Y two O four में अगर हम चार जीरो मान लें तो इसकी ऑक्सीडेशन नंबर जो आ जाएगी एम एक्स की वो कितनी आ जाएगी, 2 आ जाएगी, क्योंकि वाई प्लस थ्री में और माइनस टू में ये है। ठीक, तो ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ गई, ऑक्सीडेशन स्टेट आ गई प्लस टू किसकी, ऑफ एम एक्स की, ठीक। अब क्या कह रहा है कि if fraction of M two plus ion present is one by three, तो एक्स का वन बाई थ्री परसेंट क्या है, वन बाई थ्री टाइम्स क्या है, टू चार्ज है, और थ्री चार्ज कितना है, टू एक्स बाई थ्री, तो इसकी वैल्यू टू के बराबर होनी चाहिए बस। तो यहाँ से एक्स सॉल्व हो जाएगा तो कितना बन जाएगा, ये आ गया two x by three plus six x या six x by three is equals to two, तो eight x is equals to आ जाएगा सिक्स, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई फोर यानी कि पॉइंट सेवन फाइव। तो आंसर आ गया, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, पॉइंट सेवन फाइव आ गई। सिंपल is that, आसानी से हो जाना चाहिए, कोई दिक्कत इसमें नहीं होनी चाहिए। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल भी एक बहुत ही शानदार और सिंपल सवाल पूछा गया है जिसे आसानी से किया जा सकता है। कह रहा है in the following reaction sequence. अब एल ग्लूकोज है तो एल ग्लूकोज तुम्हें नहीं पता है तो तुम सीधे लिख लो क्या, C six H twelve O six. L glucose वैसे वो होता है जिसमें ओ एच लेफ्ट साइड में होता है तो उसे हम एल ग्लूकोज कहेंगे, तो हम C six H twelve O six लिख लेते हैं और H I red phosphor H I के साथ हीट करेंगे तो ये रिड्यूस हो जाएगा किसमें, सी सिक्स एच फोर्टीन में, एल्केन बन जाएगा। और एल्केन को जब हम C R two O three के साथ सेवन सेवेंटी फाइव केल्विन और one ten to twenty A T M तक हीट करते हैं तो इससे बेंजीन बन जाती है। क्या बन जाती है, बेंजीन। अब बेंजीन की रिएक्शन किससे करानी है, बेंजीन की reaction C L two excess के साथ करानी है in presence of H nu. तो इससे क्या बन जाता है, इससे बनता है लिंडेन, यानी कि सी सिक्स एच सिक्स और C L six, C six H six और सी एल सिक्स बन जाएगा। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा। ठीक है, आसानी से आ रहा है आंसर। ये को पेपर ज़्यादा मतलब आसानी से होने वाला है, कुछ एक क्वेश्चन को छोड़ दें। कह रहा है species form during the fluorination of phosphorus pentachloride in polar organic solvent are. अब देखो इस सवाल को लॉजिकली करोगे तो बहुत आसानी से हो जाएगा। पी सी एल फाइव है, पी सी एल फाइव में अगर हम पी सी एल फाइव का स्ट्रक्चर बनाएं तो पी सी एल फाइव कैसा है, ट्राइगोनल बाई पिरामिडल है। P C L five trigonal bipyramidal है जिसमें एक्स और वाई में हमें पता है कि X is greater than Y. अगर हम बॉन्ड लेंथ की बात करें तो एक्स की बॉन्ड लेंथ ज़्यादा है वाई से, तो axial bonds are weaker than, axial bonds are weaker than equatorial bonds. Axial bond कैसे हैं, वीकर हैं किससे, इक्वेटोरियल बॉन्ड से। तो जब एफ माइनस आएगा तो पहले इसी को उड़ाएगा, तो दो एफ हट जाएंगे तो बन जाएगा P F two C L three, और फिर एफ माइनस इस पर सी एल माइनस या एफ माइनस मिलके इससे क्या बना देगा, या तो इससे सी एल माइनस जुड़ जाएगा आके और क्या बना दे कि P C L four F two minus, और P C L four minus solid state में एग्जिस्ट कर जाएगा, और या फिर सारे के सारे एग्जिस्ट हट जाएं तो P F five, P F six minus और P C L four plus, तो ये बन जाना चाहिए। ठीक, तो आंसर इसका बी आ जाएगा। अब ए भी आ सकता है क्योंकि ए में भी कोई बुराई नहीं, लॉजिकली सही है, लेकिन P C L four plus exist बहुत मुश्किलों से करता है, इसलिए आंसर केवल बी होगा। ए भी मार्क करना चाहो तो ए को भी हम ले सकते हैं, तो ए और बी आंसर आ जाएगा, दोनों ही पे नंबर मिल जाने चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये कहीं जल्दी से मिलेगा नहीं। तो मैं एक किताब है जिसका नाम है ग्रीनवुड, ग्रीनवुड नाम की किताब है, उसमें ये क्लियरली लिखा हुआ है और इंटरनेट में बहुत हाहाकार मची हुई थी कि इसका क्या होगा, क्या होगा, कैसे होगा, मतलब कोई सेंस नहीं बनता यार। ठीक, अब इसके बाद अगला क्वेश्चन आ गया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि मल्टी करेक्ट क्वेश्चन है, कह रहा है an aqueous solution of hydrazine is electrochemically oxidized by O2, thereby releasing chemical energy in the form of electrical energy. ठीक, one of the product generated from the electrochemical reaction is N2. Now choose the correct statement about the, ठीक है, अब क्या कर रहा है कि N2O4 की जो रिएक्शन हुई, N2H4 की जो रिएक्शन हुई O2 से, तो इससे N2 बन गया और H2O बन गया। अगर इलेक्ट्रोलिसिस होगी तो क्या होगा, इलेक्ट्रोलिसिस होगी तो क्या होगा भाई लोग, इलेक्ट्रोलिसिस होगी तो इलेक्ट्रोलिसिस से कैथोड और एनोड चाहिए होंगे, तो कैथोड पे क्या होगा, कैथोड पे हमेशा रिडक्शन होता है, तो O2 reduce हो जाएगी, O2 reduce होगी और O2 reduce होगी क्या बनाती है, फोर ओ एच माइनस। तो एक ऑप्शन तो मैं सामने दिख गया, नीचे सी ऑप्शन लिखा है at cathode the molecular oxygen gets converted into O H minus, तो आंसर इसका सी आ जाएगा। ठीक है, ठीक, एनोड पे क्या हो रहा है, <clears throat> anode पे देखो यार केमिस्ट्री का डिस्कशन है, बहुत ज़्यादा लंबा खींचा नहीं जा सकता इसे, फिजिक्स में तो बहुत देर लगेगी, मैथ्स में देर लगेगी, लेकिन केमिस्ट्री तो तेजी पेपर में भी होती है और ऑब्वियसली यहाँ पे भी ये तेजी होगी। तो एन टू एच फोर की रिएक्शन किससे करानी है, ओ एच माइनस से, तो नाइट्रोजन बनेगा, ऑक्सीडेशन रिएक्शन हुई। एनोड पे क्या होता है, ऑक्सीडेशन होता है, तो एच टू ओ बन गया और फोर इलेक्ट्रॉन्स आ गए। ओवरऑल रिएक्शन जो बन गई वो क्या बन गई, वो बन गई N two H four plus O two gives N two plus twice H two O. ठीक, सब कुछ बैलेंस हो गया। अब इसके ऑप्शन देख लो, कह रहा है O H minus reacts with N two H four at anode to form N two and water releasing four electrons at anode, तो ये भी सही हो गया। At cathode N two H four N two में नहीं बन रहा है, oxides of nitrogen are major product in the electrochemical process, ये भी नहीं सही है। ठीक है, तो आंसर क्या आ गया, आंसर इसका आ गया ए और सी। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है कि the options which correct sequence of the reagent for the following conversion from P to Q. अब देखो लिंडलार कैटलिस्ट पहला क्या करेगा, लिंडलार कैटलिस्ट करेगा इसे एल्कीन में कन्वर्ट कर देगा, इसे एल्कीन में करेगा, सिस एल्कीन बनाएगा, और हमें सिस एल्कीन चाहिए भी, ठीक बात है। फिर S N S C L क्या करेगा, S N S C L cyanide को एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा, साइनाइड को एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा, और एल्डिहाइड में जैसे ही कन्वर्ट करेगा तो N A B H four के साथ क्या हो जाएगा, ये N A B H four के साथ रिड्यूस हो जाएगा और यहाँ पे सी एच टू ओ एच नहीं बचेगा, तो ये कहानी खराब हो जाएगी। ठीक, तो यानी पहला ऑप्शन गलत हो गया। लिंडलार कैटलिस्ट ने फिर से यही किया और एस थ्री ओ प्लस से क्या हुआ, इस बारी हाइड्रोलिसिस हो गई, तो ये ओ एच बन गया और ये एसिड बन गया। ठीक, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब S N S C L ने क्या किया, S N S C L ने फिर से एस एन सी एन को किसमें कन्वर्ट कर दिया, सी एन को कन्वर्ट कर दिया किसमें, सी एच ओ में, और सी एच ओ को N A B H four ने सी एच टू ओ एच में कर दिया, तो यहाँ पे ये गड़बड़ होगी बात। बात समझ में आ रही है? एक एक करके स्टेप देखते जाओ, मैं पूरी लिख नहीं रहा हूँ, बोल के बता रहा हूँ, ध्यान से सुनना मेरी बात। कि लिंडलार कैटलिस्ट से पहले क्या हुआ, सिस एल्कीन बनी, सिस एल्कीन से एस थ्री ओ प्लस का जब रिएक्शन हुई होगी तो एस्टर दोनों तरफ के रिड्यूस हो गए होंगे, मतलब एसिड में कन्वर्ट हो गए होंगे, और एस एन एस सी एल से साइनाइड सी एच ओ में कन्वर्ट हो गया और एन ए बी एच फोर ने सी एच ओ को सी एच टू ओ एच में कन्वर्ट कर दिया। हो गई गड़बड़। अगला देखो, एन ए बी एच फोर ने क्या किया, N A B H four ने एल्कोहल को रिड्यूस कर दिया, कीटोन को रिड्यूस कर दिया एल्कोहल में। ठीक है, N A B H four ने क्या किया, कीटोन को रिड्यूस कर दिया अल्कोहल में। मैं इसे लिख देता हूं, कीटोन को रिड्यूस कर दिया अल्कोहल में। वैसे वर्बली हो जाएगा, ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बाकी मैं इसे मान लेता हूँ ये आर है और बाकी किसी को तो ये टच करेगा नहीं, ठीक, आर और आर प्राइम मान लेते हैं, ठीक। तो ये क्या हो गया, ये यहाँ पे बन गया अल्कोहल और यहाँ पे बन गया ओ सी ओ सी एच थ्री। अब जो यहाँ पे बचा हुआ था वो सारा ही लिखना पड़ेगा मजबूरी में हमें आर को। तो ये सी ओ टू ई टी हो गया और यहाँ से ये बन गया यहाँ पे और ये सी एन हो गया, ठीक, इतना हो गया। अब इसमें कराई रिएक्शन किसकी, S N S C L से, S N C L two और एस सी एल से क्या हुआ, स्टीफेंस रिडक्शन हुआ, तो सी एन कन्वर्ट हो गया सी एच ओ में, तो सी एन सी एच ओ में कन्वर्ट हो गया, तो ये बन गया क्या ओ एच, ओ एच के बाद यहाँ पे आ गया ओ सी ओ सी एच थ्री और यहाँ पे आ गया C H two C triple bond C C H two C H two C O E T और यहाँ पे आ गया C H two C triple bond C C H two C H two एक कार्बन कम हो गया क्या यहाँ पे, सी सी सी, तीन आने चाहिए थे, तो तीन आने चाहिए थे, हमने दो ही लिखे हैं क्या, हाँ एक कार्बन कम लिख दिया तो एक कार्बन बढ़ा देते हैं यार, ये गिनती में गड़बड़ हो जाता है। सी ओ ई टी, और इसमें भी एक सी एच टू और यहाँ पे आ गया सी एच ओ, ठीक। अब उसके बाद क्या किया, एच थ्री ओ प्लस डाला, एच थ्री ओ प्लस डाला तो ये भी एस्टर किस में कन्वर्ट हो गया, दोनों अल्कोहल में, और वो एसिड में हुआ और ये अल्कोहल में कन्वर्ट हो गया। तो इसमें जब एच थ्री ओ प्लस डाला तो ये बन गया क्या, ओ एच, यहाँ पे बन गया ओ एच, यहाँ पे बन गया C H two, C triple bond C, C H two whole thrice C O H, और ये बन गया C H two C triple bond C, C H two whole thrice C H O, ठीक। और हमें यही बनाना था। और एच टू लिंडलार से क्या होगा, ये अब एल्कीन में कन्वर्ट हो जाएगा, ये तो लिंडलार कैटलिस्ट है, लिंडलार कैटलिस्ट, तो ये क्या बनाएगा, एल्कीन बना देगा, सिस एल्कीन में कन्वर्ट कर देगा, बाकी किसी को टच नहीं करेगा, तो आंसर हमारा सी आ जाएगा, ठीक। अब इनिशियल में देख लो कि अगर हमने देखो मेन पंगा इसमें यह है कि N A B H four जिसमें भी S N S C L के बाद आएगा उसमें एल्डिहाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, तो पंगा फंसेगा, तो पंगा फंसेगा। उसके लिए पहले क्या करो, N A B H और लिंडलार को पहले ही खत्म कर दो और बाकी रिएक्शन वैसे ही रखो, तो आंसर इसका डी भी बन जाएगा आसानी से, कोई दिक्कत इसमें नहीं आएगी। अगला सवाल क्या करा, अगला सवाल बिल्कुल नोट्स के बनाए हुए स्ट्रक्चर जो मैं केमिकल बॉन्डिंग के चिल्ला चिल्ला कहता रहा कि नहीं याद रखना, पता नहीं लोगों ने याद रखे कि नहीं रखे, लेकिन ये भी सवाल बहुत ही सरल है। H two H two O seven को हम कहते हैं ओलियम, ओलियम का स्ट्रक्चर, ओलियम का स्ट्रक्चर बना दिया हम लोगों ने। H two H two O eight को क्या कहते हैं, H two H two O eight is called perdisulphuric acid, perdisulphuric acid, perdisulphuric acid क्या आ गया, H O S double bond O double bond O double bond O O H. तो इसमें परऑक्साइड लिंकेज है, इसमें परऑक्साइड लिंकेज है, ठीक, तो बी आंसर हो गया। H two H two O five इसे पायरोसल्फ्यूरस एसिड कहते हैं, तो H two H two O five का ध्यान रखना कि अनसिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होता है। ये बन गया क्या हमारा H two H two O five. और H two S O five को कहते हैं पर सल्फ्यूरिक एसिड, तो पर सल्फ्यूरिक एसिड भी बना देते हैं, तो इसमें भी परऑक्साइड लिंकेज होगी।
परऑक्साइड लिंकेज इसमें भी है। तो आंसर इसका क्या आ गया, बी और डी आ गया। सिंपल सी बात है, कोई मुश्किल इसमें नहीं है। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल हमारा इंटीजर वाला है। इंटीजर वाले सवाल में क्या देखना है, कह रहा है to form a complete monolayer of acetic acid on 1 gram of charcoal 100 M L of 0.5 molar acetic acid was used. Some of the acetic acid remained unabsorbed. To neutralize the unabsorbed acetic acid, 40 ml of one normal NaOH solution was required. Each molecule of acetic acid occupies P into 10 raised to the power minus 23 meter square surface area on the charcoal. Then the value of P is. हमें सरफेस एरिया दे रखा है और हमें नंबर ऑफ पार्टिकल्स ही निकालने हैं। तो मिलीमोल्स ऑफ, मिलीमोल्स ऑफ किसके लिख लें, acetic acid, millimoles of acetic acid absorbed लिख लें कितने हो गए, इनिशियली कितने थे, पॉइंट फाइव इंटू हंड्रेड और माइनस जो एसिटिक एसिड जो एन ओ एच से न्यूट्रलाइज हुआ वो तो बच ही गया, तो यानी कितने हो गए फिफ्टी माइनस वन है, पॉइंट वन नहीं है वन है, फिफ्टी माइनस फोर्टी यानी कि कितना हो गया टेन मिली मोल्स हो गए जो क्या हो गए एब्जॉर्ब हो गए। ठीक, तो number of molecule of acetic acid absorb कितने हो गए, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एड्सॉर्ब होगा ना, एड्सॉर्ब है, हमने एब्जॉर्ब लिख दिया यार, ये स्पेलिंग सही कर देते हैं, ये एड्सॉर्ब्ड है। Number of molecules, number of molecules of acid adsorbed is equal to 10 into 10 raised to the power minus 3 into 6 into 10 raised to the power 23। तो ये आ गए कितने, 6 into 10 raised to the power 21 molecules आ गए। 6 into 10 raised to the power 21 molecules आ गए जो एड्सॉर्ब हुए। तो टोटल सरफेस एरिया एब्जॉर्ब कितना हुआ, टोटल सरफेस एरिया एड्सॉर्ब्ड कितना हो गया, 1.5 into ten raised to the power 2 divided by 6 into ten raised to the power 21। ठीक, तो कितना हो गया ये, ये हो गया 1.5 into ten raised to the power minus twenty three divided by 6, यानी कि इसे लिख लें 1500 प्लस टू था, सॉरी ये, ये क्या था, ये प्लस टू था ना, ये सरफेस एरिया प्लस टू दिया था ना, हाँ प्लस टू है। ठीक, तो ये हो गया कितना, यहाँ पे लिख दो माइनस नाइनटीन, तो ये हो गया पंद्रह सौ into ten raised to minus twenty three, पंद्रह हज़ार लिख लो डिवाइडेड बाई सिक्स, तो ये आएगा टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
into ten raise to power minus twenty three आ जाएगा। तो आंसर कितना लिख देंगे इसका, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड लिख देंगे। बिल्कुल आसान था कि कितने हमने मॉलिक्यूल्स एड्सॉर्ब हुए वो निकाल लिया और टोटल सरफेस एरिया डिवाइड कर दिया, काम खत्म हो गया हमारा। ठीक, अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल कह रहा है vessel one contains W two grams of a non volatile solute X dissolve in W one gram of water. Vessel 2 contains W2 gram of another non-volatile solute Y dissolved in W1 gram of water. Both the vessels are at same temperature and pressure. The molar mass of X is 80% that of Y. Want of factor of X is 1.2 times that of Y. तो हमें एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट बताना है, ठीक। तो जो एम एक्स है is molar mass of X is 0.80% of Y, तो 0.8 ऑफ वाई है, ठीक। और जो आई ऑफ एक्स है वो 1.2 टाइम्स वाई है, आई ऑफ वाई है, ठीक, आई ऑफ वाई है। और दोनों में हमने कितने लिए हैं, डब्ल्यू वन ग्राम्स लिए हैं, ठीक, और W, W two grams of another, अच्छा W one gram of water में दोनों ही घोले और दोनों टाइम डब्ल्यू टू ही लिया है, बहुत बढ़िया। तो मोलैलिटी कितनी आ गई, मोलैलिटी जो आ जाएगी W two upon M X into thousand, या ऐसे ही लिख लेते हैं, सीधे डेल्टा टी बी लिख लेते हैं। Delta T B is equals to I into K B into M of molality of X, तो इसे एक्स लिख लेते हैं, इसे एक्स लिख लेते हैं, ठीक। तो ये कितना हो जाएगा, आई की वैल्यू इसकी है हमारे पास, आई एक्स ही रखते हैं, के बी की वैल्यू के बी रखते हैं और इसे एम एक्स ही रहने देते हैं, delta T B of X को। Delta T B of Y अगर हम लिखेंगे तो लिखेंगे I Y into K B into M Y, दोनों को डिवाइड कर देते हैं, दोनों को डिवाइड कर दिया तो delta T B of X upon delta T B of Y is equals to, अब इसे लिख लें, आई की आई एक्स की वैल्यू कितनी है, वन पॉइंट टू वाई है, तो one point two I Y, K B से के बी कैंसिल हो गया, ये molality of X upon I Y times molality of Y हो गया, ठीक। तो ये हो गया वन पॉइंट टू इंटू मोलैलिटी हो गई W two upon M X, बाकी सब तो कट जाएगा, upon W one into thousand divided by W two into M Y into W one into thousand, तो ये सब कैंसिल हो गए, ठीक, डब्ल्यू वन से डब्ल्यू वन कैंसिल हो गया, तो ये आ गया one point two times M Y by M X, ठीक। और M Y by M X की वैल्यू कितनी है, M Y by M X जो है, M Y by M X जो है वो है वन अपॉन पॉइंट एट, तो इसे लिख दो क्या, one point two upon point eight, ठीक। तो ये इसे कैंसिल कर दिया और इंटू हंड्रेड कर दो क्योंकि परसेंटेज निकालना था, तो दो चार दूनी आठ हो गए ये, और चार पच्चीस हो गए, और ये हो गया, ये चार पच्चीस हो गया, और ये कितना आ गया, ये आ गया सिक्स टाइम्स, तो ये आ गया वन फिफ्टी परसेंट आ गया। तो आंसर क्या लिख देंगे, वन फिफ्टी परसेंट लिख देंगे। लिखने में थोड़ा अजीब सा है लेकिन लिखा जा सकता है, ठीक। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल बिल्कुल आसानी से करने वाला है, ध्यान से देख लेना, ठीक, आसानी से हो जाएगा। क्या कह रहा है, the double strand of DNA, one strand is given below, और इसकी जो अपोजिट वाली स्ट्रैंड है वो थ्री और फाइव कॉमा से जुड़ी होगी। The amount of energy required to split the double strand into two single strand is हमें निकालनी है। तो ए किससे जुड़ा होगा, ए जुड़ा होगा टी से, और ए कितने टी से जुड़ा होगा, दो हाइड्रोजन बॉन्ड से। जी किससे जुड़ा होगा, जी को जुड़ा होगा सी से। टी किससे जुड़ा होगा, टी जुड़ा होगा ए से। सी किससे जुड़ा होगा, सी जुड़ा होगा जी से। ए किससे जुड़ा होगा, ए जुड़ा होगा टी से। सी किससे जुड़ा होगा, सी जुड़ा होगा जी से। जी किससे जुड़ा है, जी जुड़ा, जुड़ा है सी से। जी जुड़ा कहाँ तक पहुँच गया, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, तो जी जुड़ा है किससे, सी से। फिर टी जुड़ा है किससे, ए से। ए जुड़ा है किससे, टी से। ए जुड़ा है किससे, टी से। जी जुड़ा है किससे, सी से, ट्रिपल बॉन्ड से। और टी जुड़ा है किससे, डबल बॉन्ड से, ए से। और सी जुड़ा है ट्रिपल बॉन्ड से, जी से, ठीक। तो मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ कि ए टी वाले कितने ग्रुप हो गए, देख लो ए टी वाले कितने हो गए, तीन चार पाँच छः हो गए। कितने हो गए, छः हो गए। ए टी वाले कितने हो गए, तीन और चार सात हो गए। और जी वाले कितने हो गए, जी वाले देख लो, जी वाले कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः हैं, ठीक। क्लियर कट दिखाई दे रहा है आसानी से। डबल स्ट्रैंड को हमें सिंगल, और तो बॉन्ड एनर्जी कितनी हमें हो जाएगी, तो हमें क्या निकालनी है, energy will be seven into bond energy of one H bond into two plus six into bond energy of one H bond of G C into three, ठीक। तो इसके हो गए seven into one into two, ठीक, प्लस ये हो गया six into three into one point five, तो इससे आंसर जो आ जाएगा वो फोर्टी वन आ जाएगा। डबल स्ट्रैंड था, पलट के लिखना था, बस हो जाएगा काम, ठीक। तो अगला आंसर, इसका आंसर क्या आ गया, फोर्टी वन आ गया। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कर रहा है sample initially contains uranium 280 238 isotope of uranium with time some of the uranium 238 radioactively decays to Pb 206 while the rest remains undisintegrated. ठीक, when the age of the sample P is 8 into P into 10 to the power 8 years, the ratio of mass of Pb 206 to that of uranium 238 in the sample is found to be 7. The value of P is. तो हम लोगों को फॉर्मूला एकदम पक्के से आता है, हम लोगों को फॉर्मूला एकदम पक्के से आता है क्या कि T is equal to होता है two point three naught three upon lambda log of U का कॉन्सेंट्रेशन अपॉन P का, Pb का कॉन्सेंट्रेशन अपॉन U। ठीक, तो मोल्स मान सकते हैं इन्हें। अब मास रेशियो में दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? मास रेशियो में दिया हुआ है, मोल रेशियो नहीं दिया हुआ है, मास रेशियो दिया। Mass ratio of Pb to U is 7। तो मोल्स रेशियो निकाल लें। तो मास रेशियो को हम लिखना चाहें तो मास रेशियो कैसे लिखेंगे? मास रेशियो अगर हम लिखना चाहें तो हम क्या लिखेंगे? Molar mass of Pb into number of moles of Pb divided by molar mass of uranium into number of moles of uranium. सही है। तो ये कितना हो गया? अब हमें मास रेशियो पता है, मास रेशियो पता है कितना, 7। मोल्स ऑफ मोलर मास हमें पीबी का पता है 206 और इसका पता है 238, और इसे हमें निकालना है N of PB upon N of U। ठीक, तो हमारे पास ये आ गया कि पीबी अपॉन you की जो वैल्यू आ गई, पीबी अपॉन you की वैल्यू की हमें ज़रूरत भी थी, पीबी अपॉन you की वैल्यू आ गई seven into two thirty eight divided by two zero six. ऊपर वाले फॉर्मूले में उठा के पुट कर दो, और लैम्डा होता है क्या, T half point six nine three upon T half, तो ये क्या आ जाएगा, टी की वैल्यू आ जाएगी, क्या लिख देंगे, two point three naught three upon lambda हो गया point six nine three upon T half, T half की value four point nine into ten to the power nine L N of one plus seven into two thirty eight divided by two zero six. ठीक, तो ये कितना आ गया, ये आ गया हमारे पास में four point five into ten to the power nine divided by, अगर एग्जैक्टली डिवाइड कर दें तो इसे आ जाएगा ये पॉइंट, इसे लिख दो L N point six nine three लिख देते हैं, और इसे एल एन को लॉग में कन्वर्ट कर, इसे ये लॉग होगा, सॉरी ये लॉग हो गया, तो हो गया two point three naught three into log ये हो गया one eight seven six divided by two zero six, ठीक। अब लॉग वॉक सॉल्व कर दोगे, कैलकुलेशन थोड़ी गंदी है तो इससे जो आंसर आ जाएगा one forty two point six into ten raise to power eight आ जाएगा, यानी कि वन फोर्टी थ्री आंसर इसका गुड है लिखने के लिए। और जे भी इसी रेंज में ही आंसर देगा, तो बहुत वाइड का आंसर देगा क्योंकि लॉग नाइन की वैल्यू हमें नाइन पॉइंट समथिंग आ जाएगा। ये अगर सॉल्व करोगे तो nine point zero eight seven आ जाएगा, इसकी वैल्यू चाहिए होगी हमें, ठीक, आंसर प्रिसाइज निकालने के लिए। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला वाला क्वेश्चन ये कह रहा है कि अमंग द, अगला क्वेश्चन कह रहा है among these compounds the species are tetrahedral in geometry. तो टेट्राहेड्रल कौन सी है भाई देखना जरा, तो C O C N four, C O C N four minus, C O C N four minus में सी ओ की ऑक्सीडेशन नंबर कितनी आ गई, जीरो। सी ओ की ऑक्सीडेशन नंबर डी जीरो आ गई, तो ये आ गया डी सेवन और फोर एस टू, ठीक। तो ये कैसा बन गया, ये टेट्राहेड्रल बन गया क्योंकि इसके पास तो और कोई व्यवस्था ही नहीं बनाने की। अब अंदर जाएंगे इलेक्ट्रॉन, पेयरिंग हो जाएगी, डी नाइन बन जाएगा और डी नाइन के बाद क्या बचेगा, टेट्राहेड्रल बनेगा, ठीक। फिर उसके बाद क्या कर रहा है, C O C O three N O, तो ये भी थ्री डी सेवन और फोर एस टू है, तो ये भी क्या है, टेट्राहेड्रल है। फिर कह रहा है X C F four, X C F four कैसा है, स्क्वायर प्लेनर है। एक्स सी एफ फोर कैसा है, square planar. X C X four square planar क्यों हो गया, चार सिग्मा बॉन्ड और दो लोन पेयर, तो स्क्वायर प्लेनर। फिर कह रहा है P C L four plus, P C L four plus में क्या हो गया, पी सी एल फोर में चार सिग्मा बॉन्ड आ गया और जीरो लोन पेयर आ गया, तो ये भी क्या हो गया, टेट्राहेड्रल हो गया, ठीक। तो टेट्राहेड्रल कैंडिडेट कितने हो गए, एक दो और तीन हो गए। P D C L four two minus तो स्क्वायर प्लेनर है। I C L four minus, अच्छा P D C L four minus में तो ये हमें माइनस टू में हमें ये पता है कि ये स्क्वायर प्लेनर है, क्योंकि इसके केस में क्या होता है, C F S C four D series वालों की ज़्यादा हो जाती है, तो ये स्क्वायर प्लेनर बन जाता है। फिर कह रहा है I C L four minus, I C L four minus में भी क्या होगा, चार सिग्मा बॉन्ड हो गए और दो लोन पेयर हो गए, तो ये भी क्या बन गया, स्क्वायर प्लेनर बन गया। क्या बन गया, स्क्वायर प्लेनर बन गया, ठीक। C U C N four three minus, तो सी यू पे प्लस वन आ गया चार्ज, तो ये भी क्या बन गया, ये भी टेट्राहेड्रल बन गया। और पी फोर भी क्या है, टेट्राहेड्रल है। एस पी थ्री से मान भी सकते हो, नहीं मान सकते हो, तो आंसर क्या लिख देंगे, कितने आ गए टोटल, पाँच आ गए, या तो पाँच लिखेंगे, अगर पी पे हाइब्रिडाइजेशन नहीं मानोगे तो चार लिखना पड़ेगा, तो पाँच लिखेंगे आंसर, या फिर हम लोग चार लिखेंगे, ठीक।
अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, अगला कह रहा है an organic compound P having molecular formula C six S six O three gives ferric chloride test and does not have an inter intramolecular hydrogen bond. Hydrogen bond नहीं है। The compound P reacts with three equivalents of N H two O H to produce Q. ठीक है, ऑक्साइम बना रहा है, तो यानी कि ये कीटोन में कन्वर्ट हो जा रहा होगा। The treatment of P with excess methyl iodide in presence of K O H produce R as a major product. The reaction of R with isobutyl magnesium bromide followed by the treatment with S3O plus gives S, the major product. ठीक है, और सी एस थ्री बताने हमें S में कितने हैं, तो देखो भाई क्या करेंगे, जो हमें कंपाउंड दिया है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं कर रहा है, तो हमें ये दिया होगा डी बी, इसे हमने गेस कर लिया कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग होनी नहीं तो दूर दूर लगा दो। अब जब ये टॉटोमेरिज्म करेगा तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, जब ये टॉटोमेरिज्म करेगा तो ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, और इसकी रिएक्शन जब हम करेंगे किसकी, N H two O H के साथ, तो ये ऑक्साइम बना लेगा। क्या बना देगा, ऑक्साइम बना देगा। ठीक, क्या बना दिया, ऑक्साइम बना दिया, ऑक्साइम क्यू बन गया हमारे पास। ठीक, अब कराई कि पी की ट्रीटमेंट हमने कराई excess of methyl iodide in presence of K O H. अब मिथाइल आयोडाइड की अगर हम पी की रिएक्शन करा दें excess of methyl iodide in presence of K O H, तो क्या होगा कि सारे एच हट जाएंगे और सब जगह क्या लग जाएगा, मिथाइल लग जाएगा। तो देखना थोड़ा सा वियर्ड क्वेश्चन है, देखने में गंदा लग सकता है, इसमें कोई बुरी बात भी नहीं है। ठीक, और ये क्या बन गया हमारे पास, ये बन गया आर। अब आर की रिएक्शन कराई है किससे, आर की रिएक्शन करा दी हमसे किससे, आर की रिएक्शन कराई आइसोब्यूटाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड से, तो आइसोब्यूटाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड ये हो गया। जब इससे रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पे अटैक करेगा, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ तो नहीं रहेगा, अब क्या बन जाएगा ओ एच, और यहाँ पे बन जाएगा क्या C C H three C H C H three, यहाँ पे दो सी एच थ्री, यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे C H C H three C H three, यहाँ पे आ गया ओ एच, यहाँ पे आ गया क्या C H C H three, और यहाँ पे सी एच थ्री और ये सी एच थ्री रहे। अब जरा यार सी एच थ्री काउंट कर लो भैया लोग, कितने सी एच थ्री, फटाफट हो गया सवाल।
इसके सी एच थ्री काउंट करो तो कितने आ गए देखो ज़रा कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह सी एच थ्री आ गए। तो आंसर बारह आ गया। गंदा सा कंपाउंड बना, मैंने कहा था पहले ही गंदा बनेगा, लेकिन ठीक है, आंसर तो आना ही चाहिए था। ठीक, अब अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है? अगला क्वेश्चन कर रहा है an organic compound P with molecular formula C nine H eighteen O two decolorizes bromine water and also shows positive iodoform test, यानी एल्कीन भी है और सी एच ओ एच टाइप का ग्रुप भी है। ठीक, और इसकी डी बी वन आ रही है, तो यानी कि ये केवल डबल बॉन्ड है और कीटोन इसमें नहीं है। P on ozonolysis followed by treatment with H two O two gives Q and R, while compound Q shows positive iodoform test, the compound R does not give positive iodoform test. तो इसे देखो अब ब्लंटली गेस करना पड़ेगा, तो हम गेस क्या कर सकते हैं मैं ये बताता चलता हूँ। तो हम ये कर सकते हैं गेस कि हम ये ले लें ओ एच, यहाँ ले लें सी एच टू, क्योंकि हमें यहाँ से क्या करना है, आइडोफॉर्म करनी है। ठीक, और हमें ओजोनोलिसिस करानी है तो एक कार्बन दूरी रखते हैं इससे, और एक से हमें ओजोनोलिसिस मतलब वो नहीं करानी है, तो ये ब्रोमीन वाटर टेस्ट देगा। ठीक, तो ये क्या हो गया, पी हो गया। अब पी की ओजोनोलिसिस करा दी भाई, और एच टू ओ टू के साथ कराई। जब पी की ओजोनोलिसिस कराई <clears throat> और एच टू ओ टू के साथ कराई तो क्या बन गया, ओजोनोलिसिस करा के एच टू ओ टू के साथ कराई तो ये बन गया यहाँ पे हमारे पास क्या, कि यहाँ पे ओ एच आ गया और ये आ गया सी एच टू और यहाँ पे आ गया सी ओ एच, प्लस बन गया C O O H C H two, यहाँ पे बन गया C H O H C H two C H three. ठीक, तो ये बन गया क्यू, ये बन गया आर। इसकी रिएक्शन पी सी सी से कराई, इसकी रिएक्शन पी सी सी से कराई। ठीक, तो इसकी जब पी सी सी से रिएक्शन कराई तो क्या बन जाएगा, ये कीटोन बन जाएगा और ये भी कीटोन में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक, तो पीसीसी से रिएक्शन कराने के बाद इसे हीट किया तो एस और टी बने, तो इसे हीट कराया तो ये बीटा कीटो एसिड था तो इससे एसीटोन बन गया, और ये भी बीटा कीटो एसिड है तो ये भी क्या बन गया, एसीटोन बन गया। तो ये बन गया एस और ये बन गया टी। अब ये कह रहा है कि एस और टी दोनों पॉजिटिव आइडोफॉर्म टेस्ट देते हैं, यानी कि ठीक है, काम हो गया अपना। अब क्या कह रहा है कि sum of oxygen atom present in S and T, तो एस और टी में मिला के कितने हैं, एस और टी में मिला के तो दो ही आ रहे हैं यार, तो दो ही लिख देते हैं।
ठीक, अब इसके अलावा इस पे सेम प्रोसेस पे एक और मॉलिक्यूल बनाया जा सकता है, एक और कंपाउंड बनाया जा सकता है, मैं वो भी बना के दिखा रहा हूँ कि बस इस OH को उठा के हम इधर वाले कार्बन पे भी लगा सकते थे। इस OH को उठा के हम क्या लगा सकते थे, इधर वाले कार्बन पे भी लगा सकते थे। ठीक, तो क्या होता, तो देखते हैं क्या होता कि अगर हम इधर वाले कार्बन पे लगा लेते तो इसमें हमें चाहिए था C H three C H O H. देखो मैं दूसरा ऑल्टरनेट है, ये ऑल्टरनेट सोल्यूशन है, तुम दोनों से सवाल लगाओगे दोनों से सेम ही आंसर आएगा। ऑल्टरनेट सोल्यूशन है, देखो जो सी एच टू आ गया यहाँ पे, और सी एच टू अब क्या करो यहीं पे लगा लो डबल बॉन्ड इसके, क्योंकि यहाँ पे डबल बॉन्ड लग सकता है, ये किधर शिफ्ट कर दिया, और ये सी एच टू आ गया और यहाँ पे आ गया सी एच ओ एच और इधर आ गया C H two C H two C H three. तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ कार्बन पूरे हो गए और दो एच आ गए और सब कुछ हो गया। ठीक, इसकी O three Z N S O three H two O two से रिएक्शन कराई तो इससे बन गया C H three C O H H और यहाँ पे आ गया सी ओ एच, यहाँ पे आ गया C O H C H C H two, sorry C H two नहीं, यहाँ पे आ गया सी एच टू के बाद C H O H C H two C H two C H three. ठीक है, अब इसकी पी सी सी से रिएक्शन कराई, जब पी सी सी से रिएक्शन कराई तो बन गया क्या है C H three C O C O H और ये बन गया S C O H C H two C double bond O C H two C H two C H three. और फिर इसे क्या किया, हीट किया। इसे हीट करने से कुछ होएगा जाएगा नहीं, तो ये तो अल्फा कीटो एसिड है, ये ऐसे ही रहा। ठीक, ये क्या बन गया, ये अल्फा कीटो एसिड आया तो ये क्या बन गया, ये ऐसे ही रहा। और इसे हीट किया तो इससे बन गया क्या, तो ऐसे केस में इसका आंसर बदल जाएगा, सब कुछ सेटिस्फाई कर रहा है एस और टी का, लेकिन आंसर जो आएगा टू की जगह फोर भी आ सकता है। ठीक, ठीक है, वाई टी दे या ना दे बात अलग है, लेकिन करा तो जा सकता है इसे ऐसे भी। ठीक, अब कह रहा है कि क्यू और आर की रिएक्शन कराई। अगला क्वेश्चन जो कह रहा है कि क्यू और आर की रिएक्शन कराई पाँच पाँच सौ मोल से, तो और क्या बना दिया, यू को पॉलीमर बनाया, तो क्यू प्लस आर की रिएक्शन से क्या बनाया, U plus H two O. तो इसके पाँच सौ मोल थे, इसके पाँच सौ मोल थे, तो इसके भी कितने बनेंगे, इसका एक मोल बन रहा है, ठीक, एक मोल ऑफ you बन रहा है। तो वेट ऑफ you कितना आ जाएगा, मास कंजर्वेशन से लगा देंगे, weight of U will be equals to weight of Q plus R minus weight of water.
ठीक, तो वाटर कितना बनेगा, वाटर के भी 500 मोल बन जाएंगे यहाँ पे। ठीक, तो weight of Q, weight of Q निकाल लो पहले। वेट ऑफ क्यू निकालोगे तो जो ऊपर वाला क्वेश्चन है उसी से निकाल लेते हैं। Weight of Q, weight of Q क्या था यार, हम लोगों ने पी सी लिखा, क्यू ये रहा ना। वेट ऑफ क्यू कितना आ जाएगा, क्यू जब निकालोगे तो ये कितना आ जाएगा, इसका मोलर मास आ जाएगा तीन चार अड़तालीस, चार कार्बन है और तीन ऑक्सीजन है, तो सोलह तीन अड़तालीस। ठीक, और हाइड्रोजन कितने आ गए, हाइड्रोजन आ गए कितने, हाइड्रोजन देख लो यार कितने आ गए, हाइड्रोजन आ गए कितने, कितने हाइड्रोजन आए, काउंटिंग करो भैया। हाइड्रोजन आ गए कितने, तीन दो पाँच दो सात और एक आठ। ठीक, तो ये क्यू ही था ना, हाँ, H two O two Q और आर बने, ठीक है। हम्म, तो ये बन गया कितना, अड़तालीस दूनी छियानवे और आठ एक सौ चार आ गया ये। ठीक, क्या आ गया, एक सौ चार आ गया। अब एक सौ चार आ गया तो पाँच सौ इंटू एक सौ चार लिखो, पाँच सौ इंटू एक सौ चार, ये इसका मोलर मास आ गया। ठीक, अब इसका मोलर मास निकालो आर का, आर का मोलर मास निकालोगे तो एक दो तीन चार पाँच है, तो बारह पंजे साठ हो गया, तीन ऑक्सीजन है तो कितना हो गया अड़तालीस, प्लस कार्बन हाइड्रोजन कितना हो गया तीन दो पाँच दो सात दो नौ और एक दस, तो ये हो गया कितना वन वन एट। ठीक, तो पाँच सौ इंटू वेट ऑफ are भी कितना आ गया, पाँच सौ इंटू ये वन वन एट, और वेट ऑफ वाटर कितना आ गया पाँच सौ इंटू एक सौ अट्ठारह, सॉरी पाँच सौ इंटू अठारह। ठीक, तो बस अब वेट ऑफ पॉलीमर निकाल दो सीधे। वेट ऑफ पॉलीमर कितना हो जाएगा, विल भी हो जाएगा कितना, पाँच सौ कॉमन ले लें दोनों में से, तो एक सौ चार प्लस एक सौ अट्ठारह माइनस अट्ठारह, तो पाँच सौ इंटू दो सौ चार, पाँच सौ इंटू दो सौ चार कर दें। वाटर अच्छा कितने बनेंगे, वाटर एक से दो बनेंगे, सॉरी, तो यहाँ पे नौ सौ निन्यानवे बन जाएंगे वाटर, नाइन ट्रिपल नाइन बनेंगे, मैंने गलत लिख दिया, ट्रिपल नाइन वाटर बन जाएंगे। तो ये थोड़ा सी गलत हो गई कैलकुलेशन यहाँ पे, इसे minus triple nine into eighteen करना पड़ेगा, तो ये कितना आ गया नाइन थ्री ज़ीरो वन एट आ गया। तो इसका answer nine three zero one eight लिख देंगे। ठीक है, बड़ा सवाल था, मेहनत करके लगाना पड़ेगा और मेहनत करके ही आंसर आएगा। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है हमसे कि the number of moles of potassium iodide required to produce from the moles of P, कह रहा है when potassium iodide is added to aqueous solution of potassium ferricyanide. ठीक, तो के आई की रिएक्शन करा दी के थ्री एफ ई सी एन सिक्स से।
ठीक, तो इससे बन जाता है K four F E C N six. अब ये रिड्यूस हो गया तो ऑक्सीडाइज कौन हुआ, आयोडीन, तो आयोडीन ऑक्सीडाइज हो गई, तो यहाँ टू कर दो, यहाँ पे कितने आ गए, टू आ गए, आठ हो गए, यहाँ पे टू आ गया, आठ हो गया, और ये वाई टू बन गई। ठीक, तो इसमें कितने मोल्स लगे, टू मोल्स ऑफ पी बनाने के लिए टू मोल्स ऑफ के आई खर्च हुए। सिंपल सवाल है। अगला सवाल और लास्ट सवाल क्या कह रहा है, लास्ट कह रहा है कि the number of moles of zinc ion present in the molecular formula of Q. अब पी बन गया है। In strong acidic condition the equilibrium shifts completely towards P. Addition of zinc chloride to P in slightly acidic medium result in a sparingly soluble complex Q. तो ZnCl2 की जब हम रिएक्शन कराते हैं तो दो तरह से रिएक्शन को लिखा जा सकता है K four F E C N six की, कि इससे क्या बन जाए, बराबर नहीं लिखना है, गिफ्ट लिखना है, बन जाए K two Z N three F E C N six whole twice, इसका वाइट पी पी टी आ जाए, या फिर Z N C L two की रिएक्शन अगर ऐसे लिख दें K four F E C N six से, जो ज़्यादा पॉपुलर है वो हम लोगों ने ये वाली लिखी है जो सेकंड वाली लिखी है कि Z N two F E C N six का वाइट पी पी टी आ जाए। तो इसलिए जो आंसर गिवन होगा वो थ्री या टू दोनों में से कोई भी गिवन होगा और दोनों ही सही माने जाएंगे। ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों ने दोनों पेपर का डिस्कशन कंप्लीट कर लिया पूरी तरह से, और अब हम लोग आगे डिस्कशन शुरू करेंगे नेक्स्ट क्लास से। तब तक के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहना, और यार हाँ जूनियर्स को जरूर बता देना चैनल के बारे में, क्योंकि अब हम लोगों को ग्रो करने का टाइम आ गया है। ठीक है, चलो मिलते हैं, तब तक के लिए thank you very much, take care, bye bye.